जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं current account के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, बैंक का इस्तेमाल तो आप सभी करते हैं, बैंक के अंदर आप सभी के सेविंग अकाउंट्स होंगे, लेकिन फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं current account के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि current account क्या होता है, कौन लोग होते हैं जो current account का यूज़ करते हैं, current account के जो मिनिमम क्राइटेरिया होता है बैलेंस का वो कितना होता है, इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायर्ड होते हैं। तो आप कह सकते हैं एक कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है current account के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर ये current account होता क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, current account आपके जो सेविंग अकाउंट होता है बैंक के अंदर उसी की तरह होता है, लेकिन इसमें कुछ छोटे से अंतर होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वो डिफरेंसेस ये होते हैं कि current account का जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनको डेली बेसिस पर ट्रांजैक्शन करने होते हैं, यानी कि डेली उनको बैंक के साथ लेन देन करना होता है, पैसे जमा करने होते हैं, निकालने होते हैं। इसके लिए आप एग्जाम्पल के तौर पर ले सकते हैं जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं, जैसे फ्लिपकार्ट हो गई, अमेजॉन हो गई, ईबे हो गई, स्विगी हो गई, ऊबर और ओला जैसी कंपनियां जिनको डेली बेसिस पर कहीं ना कहीं ट्रांजैक्शन करने होते हैं, वो लोग कहीं ना कहीं current account का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा यहाँ पर दोस्तों आप सभी को पता होगा, अगर आपके पास एक सेविंग अकाउंट है तो वहां पर आपको कुछ लिमिट्स दी जाती हैं, यानी कि आप एक महीने में अपना एटीएम का ट्रांजैक्शन है उसको सात या आठ बार कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें हमारा जो current account होता है उसके अंदर ये जो लिमिट्स होती हैं वो कहीं ज़्यादा होती हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर वो लोग current account का यूज़ करते हैं जिनको डेली बेसिस पर ट्रांजैक्शन करने होते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो अगली बात है इसमें याद कह सकते हैं याद रखने वाली वो ये है कि अगर आप अपने सेविंग अकाउंट में कुछ अमाउंट को बैलेंस को कुछ रखते हैं कुछ टाइम के लिए, तो वहाँ पर आपको तीन से चार परसेंट का जो कह सकते हैं इंटरेस्ट रेट दिया जाता है, ब्याज दिया जाता है। वहीं अगर हम बात करें जो current account होता है उसके अंदर आपको किसी भी तरीके का कोई इंटरेस्ट नहीं दिया जाता, फिर चाहे उसमें आप करोड़ों रुपए रखें, लाखों रुपए रखें या हजारों रुपए रखें। तो समझ सकते हैं आप current account के अंदर आपको किसी भी तरीके का कोई इंटरेस्ट नहीं दिया जाता। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आती है मिनिमम बैलेंस की बात। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जनरली जब आप अपने सेविंग अकाउंट को खुलवाने जाते हैं तो वहाँ पर बैंक द्वारा आपसे कहा जाता है कि आपको कम से कम एक हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस के तौर पर अपने अकाउंट में रखने होंगे। वहीं अगर हम बात करें हमारा जो current account होता है उसके अंदर फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो लिमिट होती है वो ज़्यादा हो जाती है। कई बैंक्स में आपको पाँच हज़ार रुपये रखने होते हैं, कई बैंक्स में आपको दस हज़ार रुपये रखने होते हैं, कई में आपको पंद्रह हज़ार रखने होते हैं। तो आपकी जो सेविंग बैंक अकाउंट की जो मिनिमम बैलेंस लिमिट होती है उससे ये लिमिट कहीं ज़्यादा होती है। अगर हम बात करें हमारे देश की जो पॉपुलर बैंक है S B I, State Bank of India, उसके अंदर आपको current account के लिए कम से कम पाँच हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस के तौर पर रखने होते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें कि अगर हम आप एक current account खुलवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायर्ड होते हैं। तो फ्रेंड्स जो डॉक्यूमेंट्स आपको सेविंग अकाउंट खुलवाने में जरूरत होते हैं वही डॉक्यूमेंट्स आपको एक current account की कैसे खुलवाने में आवश्यकता होती है। उसके लिए आपको एक आइडेंटिटी प्रूफ चाहिए होता है, जिसमें आप अपना पैन कार्ड यूज़ कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस यूज़ कर कर सकते हैं, वोटर आईडी यूज़ कर सकते हैं, अपना पासपोर्ट को आप ले सकते हैं। उसके बाद आपको एक आइडेंटिटी कह सकते हैं एड्रेस प्रूफ देना होता है। एड्रेस प्रूफ के तौर पर आप अपना कह सकते हैं आधार कार्ड को वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स इसके बाद आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो जो आपकी लेटेस्ट फोटो सिक्स मंथ के अंडर की हो वो देनी होती है। इसके बाद उस आपको एक पेन का फॉर्म भरना होता है, जो पैन कार्ड होता है उससे रिलेटेड एक फॉर्म होता है, फॉर्म नंबर 49, ये आपको फिल करना होता है अगर आप एक current account अपना बैंक में खुलवाना चाहते हैं। कह सकते हैं कि जिन लोगों को रोज़ लेन देन करने की आवश्यकता होती है, यानी कि उनको डेली बेसिस पर ट्रांजैक्शन करने होते हैं, वो लोग current account का यूज़ करते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपकी जो जो बाउंड्रीज होती हैं, जो लिमिट्स होती हैं आपके saving account bank bank account में, वो इसके अंदर नहीं होती हैं। तो फ्रेंड्स आप कह सकते हैं current account जो बिजनेस वाले लोग होते हैं उनके लिए कह सकते हैं एक सूटेबल ऑप्शन है banking sector के अंदर। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा अब आपको समझ में आ गया होगा कि current account क्या होता है, इसका मिनिमम बैलेंस क्राइटेरिया क्या है, इसके डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड है, इसके अंदर कैसे लिमिट्स होती हैं, ये सभी इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।